जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका sociology classes के हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो हम आज देखने वाले हैं जनांकी का पार्ट तो Demography से संबंधित जो अवधारणाएँ हैं। अगर अभी तक आपने पहला पार्ट नहीं देखा है तो वीडियो के playlist में जाकर आप देख सकते हैं। इससे पहले ज़रूरी सूचना यह है कि अभी तक आप हमने हमारा जो है टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया है तो ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे आपको नाइन ए एम पर और नाइन पी एम पर लाइव क्विज करवाए जाते हैं, तो ज़रूर से जुड़ें। चलिए आइए देखते हैं। तो आज हम देखने वाले हैं जो पहला टॉपिक है वह सकल पुनरुत्पादन दर, ग्रॉस रिप्रोडक्शन रेट। जनसंख्या वृद्धि सही अर्थों में कन्याओं की संख्या पर ही निर्भर करती है। जनसंख्या वृद्धि सही अर्थों में कन्याओं की संख्या पर निर्भर करती है। यही कारण है कि जनसंख्या वृद्धि की माप के लिए सकल पुनरुत्पादन की दर की गणना की जाती है। इन्होंने कहा कि जैसे कन्याएँ जितनी अधिक रहेंगी जिस समाज में, उस समाज में रिप्रोडक्शन होने का ज़्यादा दर रहता है। अब सकल पुनरुत्पादन जो दर होता है वह पंद्रह से उनचास वर्ष के आयु विशिष्ट वाली स्त्रियों की केवल कन्या जन्म पर आधारित है। आय विशिष्ट प्रजनन दर का योग तो इनमें क्या किया जाता है कि जो पंद्रह से उनचास वर्ग आयु वर्ग की स्त्रियाँ होती हैं और उनमें भी विशेष करके कन्या जन्म पर आधारित होता है, उनके आधार पर निकाला जाता है सकल पुनरुत्पादन दर। इस तरह सकल पुनरुत्पादन दर जी आर आर इस तथ्य की ओर संकेत करता है कि प्रत्येक आयु वर्ग की स्त्रियों द्वारा औसत रूप से कितनी कन्याओं को जन्म दिया जाता है। तो कितनी कन्याएँ बीस वर्ष की आयु में कोई स्त्री है उसको जन्म देती है, कोई तीस वर्ष, मतलब इन्होंने कहा कि ग्रॉस रे रिप्रोडक्शन रेट वह होता है जिसमें महिलाएँ केवल कन्याओं को जन्म देती हैं या कितनी कन्याओं को औसत जन्म देती हैं। किसी भी जनसंख्या में सकल पुनरुत्पादन दर का मूल्य एक है तो इसका अर्थ है कि संबंधित लिंग अपने आप में पूरी तरह से प्रतिस्थापित कर रहा है, तो जनसंख्या स्थिर होती है। जैसे उधर पुनरुत्पादन दर में दो होता है जिसमें बालक और बालिक शिशु, बालक और बालिका दोनों शिशुओं को लिया जाता है, तो वहाँ पे अगर दो आता है तो दो को स्थिर जनसंख्या का माप माना जाता है। उसी तरह अगर कन्याओं में एक मूल्य होता है तो यह होता है कि एक स्त्री को अच्छी तरह से प्रतिस्थापित करती हैं, अर्थात जनसंख्या दर जो होगी वह स्थिर रहेगी। अगर एक से अधिक है तो जनसंख्या दर बढ़ेगी, अगर एक से कम है तो जनसंख्या दर घटेगी।
अगला है, यदि जी जी आर एक से अधिक है तो उसका अर्थ भविष्य में जनसंख्या बढ़ेगी और जी जी आर अर्थात क्रॉस रिप्रोडक्शन रेट एक से कम है तो जनसंख्या में कमी आएगी, क्योंकि भविष्य में माताओं की संख्या में निरंतर कमी होती रहेंगी। अगर जब बालक लड़की लड़कियाँ ही नहीं रहेंगी, स्त्रियाँ ही नहीं रहेंगी तो शादी विवाह नहीं होगा, शादी विवाह नहीं होगा बालकों का तो भाई रिप्रोडक्शन ऑटोमेटिक घट जाएगा। जैसे वर्तमान समय में आपको जापान, चीन जैसे देशों में देखने को मिल रहा है कि वहाँ की जनसंख्या जा बेरोबेर घटती जा रही है, क्योंकि वहाँ जो यंग पॉपुलेशन है या तो वह शादी नहीं कर रही है और और स्वच्छ रहने का प्रयास कर रहे हैं, सेपरेट अकेले नौकरी करके पैसा अपना व्यतीत कर रहे हैं। तो इस तरह से वहाँ की जनसंख्याएँ बराबर कम हो रही हैं, जिससे उनका लेबर वर्क प्रभावित हो रहा है, उनका इकोनॉमी प्रभावित होता है, ये सब चीज़ें जो है प्रभावित होती हैं अगर आपका जनसंख्या बहुत तेज़ी से गिरता है तब। अगला है शुद्ध पुनरुत्पादन दर, नेट रिप्रोडक्शन रेट। यदि सकल उत्पादन दर पर ध्यान दें तो इसकी प्रमुख कमी है कि वर्तमान मृत्युता करंट मॉर्टेलिटी को छोड़ देता है, तो उसमें सकल जो सकल पुनरुत्पादन है उसमें मृत्युता को नहीं गिना जाता है। अर्थात जी जी आर में इस मान्यता को स्वीकार किया, किया गया है कि शिशु जनन की उच्चतम सीमा तक पहुँचने पर किसी स्त्री की मृत्यु नहीं होती है, तो उसको वह छोड़ देता है। लेकिन इसमें क्या है कि जी जी आर की इस कमी को दूर करने के लिए मृत्युता घटक मोरालिटी फैक्टर का भी समायोजन करना आवश्यक होता है। इसीलिए शुद्ध पुनरुत्पादन दर एन आर आर की गणना की जाती है। तो जी जी आर में जैसे बहुत सी महिलाएँ अट्ठारह से बीस वर्ष या तीस वर्ष या चालीस वर्ष की उम्र में मृत्यु हो जाती है, या उनकी जैसे शादी से पहले मर जाती हैं, तो कन्याओं का के आधार पर जी जी आर निकाला जा रहा है। तो कन्याओं के आधार पर जो जी जी आर निकाला जाता है उसमें मृत्यु दर तो काउंट नहीं करते, लेकिन शुद्ध पुनरुत्पादन दर में जो भी स्त्रियाँ या महिलाएँ मृत्यु पड़ती हैं बच्चों को जन्म देने से पहले, उनकी भी गणना की जाती है या जन्म देने के बाद भी की भी गणना की जाती है। दोनों गणनाएँ की जाती है, अर्थात मोर्टेलिटी रेट भी गणना होती है, इसलिए इसको शुद्ध पुनरुत्पादन दर कहा गया है। तो शुद्ध पुनरुत्पादन दर से तात्पर्य चालू प्रजनन दर के आधार पर मृत्युता दर के समायोजन के पश्चात नवजात कन्याओं एक हज़ार नवजात कन्याओं द्वारा अपने संपूर्ण प्रजनन काल में उत्पन्न की जाने वाली कन्याओं की संख्या से है। इसे हम निम्न तथ्य से जानते हैं।
कि अगर शुद्ध पुनरुत्पादन दर एक है तो जनसंख्या स्थिर रहेगी, यदि शुद्ध पुनरुत्पादन दर एक से अधिक होगी तो जनसंख्या वृद्धि की प्रवृत्ति होगी और एक से कम होगी तो जनसंख्या घटेगी। यदि शुद्ध पुनरुत्पादन दर एनआरआर सकल उत्पादन दर की अपेक्षा जनसंख्या वृद्धि माप का श्रेष्ठ सूचकांक है, फिर भी इसकी कुछ कमियाँ होती हैं। अर्थात शुद्ध पुनरुत्पादन दर में भी कुछ कमियाँ हैं जो निम्न प्रकार हैं। यह जनसंख्या के प्रवास पर ध्यान नहीं देता है। अंतर्गत प्रजनन दर और मृत्यु दर की स्थिरता की मान्यता को स्वीकार किया जाता है। तो इसके अंतर्गत किसकी किसकी प्रजनन दर और मृत्यु दर दोनों की स्थिरता की मान्यता को स्वीकार किया गया है कि वह स्थिर चलता है, एक जैसा चलता है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। कभी मृत्यु दर ज़्यादा होता है, कभी प्रजनन दर ज़्यादा होता है, तो ये सब चीज़ें भी इफेक्ट करती हैं। तो यह कुछ कमियां रही हैं। अगला है प्रजननशीलता, फर्टिलिटी। तो फर्टिलिटी होता क्या है? तो प्रजनन क्रिया मूल रूप से तीन बातों से प्रभावित होती है। एक प्रजनन शक्ति, प्रजनन के अवसर कितने मिल रहे हैं, प्रजनन के संबंध निर्णय लेना। तो प्रजननशीलता का निर्धारण कारक सभी तत्व इन प्राथमिक कारकों को प्रभावित करते हैं। प्रजनन दर को बढ़ा अथवा घटा सकते हैं। इन्होंने कहा कि प्रजननशीलता के निर्धारक जो होते हैं तत्व, सभी तत्व इन तीन प्राथमिक शक्तियों को घटा या बढ़ा सकते हैं या प्रभावित करते। आगे है प्रजनन दर की विभिन्नता, फर्टिलिटी डिफरेंशियल। तो एक राष्ट्र से दूसरे राष्ट्र को एक ही राष्ट्र के विशिष्ट विशेषता वाले विभिन्न समूहों में प्रजनन दरों की भिन्नता पाई जाती है। इस प्रजनन भिन्नता कहते हैं। जैसे किसी, जैसे हिंदू समुदाय में प्रजनन दर कम होता है, दो ही बच्चे पैदा करते हैं एक ही राष्ट्र में, और मुस्लिम समुदाय में अधिक बच्चे पैदा करने का होता है। और यहाँ तक कि हिंदू समाज में कुछ जातियाँ कम बच्चे पैदा करती हैं, कुछ ज़्यादा जब बच्चे पैदा करती हैं। तो एक राष्ट्र या राज्य में कुछ विशिष्ट समूह के लोग जो है में प्रजनन दर अधिक पाई जाती है, कुछ में कम पाई जाती है, तो उसी को प्रजनन विभिन्नता कहते हैं। अगला है प्रजननशीलता के निर्धारक के कारण। तो शिक्षा, शिक्षा जहाँ कम रहेगा वहाँ प्रजनन दर अधिक रहेगा, जहाँ शिक्षा अधिक रहेगी वहाँ प्रजनन दर कम हो जाता है। वैवाहिक स्तर, कम उम्र में विवाह कर देने पर जन्म दर ज़्यादा होती है वहाँ पे, और जब प्योर मेच्योरिटी लेवल अर्थात शिक्षित होकर ज़्यादा उम्र में विवाह जो होता है वहाँ पे प्रजनन दर कम होगा। नगरीकरण, तो नगरीकरण जैसे जैसे बढ़ेगा प्रजनन दर कम होगा। आर्थिक स्तर, तो जो अमीर लोग होते हैं वो उनका प्रजनन दर कम होता है, और जो गरीब होते हैं वह अधिक बच्चे पैदा करते हैं। उनकी भाई सोच ऐसी होती है कि ज़्यादा बच्चा पैदा करेंगे तो ज़्यादा लोग कमाने वाले हो जाएंगे, इस तरह की सोच होती है। व्यवसाय व्यवसाय भी डिपेंड करता है कौन किस व्यवसाय में है, उस आधार पर प्रजनन दर प्रभावित होती है। धर्म और सामाजिक रीति रिवाज, कौन किस धर्म में है, किस समाज में क्या रीतियाँ हैं, उस आधार पर भी प्रजनन दर का प्रभाव होता है। सामाजिक गतिशीलता, कौन समाज कितना गतिशील है, उस आधार पर भी प्रजनन दर में प्रभाव पड़ता है। जैसे नगरों में ज़्यादा प्रभाव होगा कि जनसंख्या दर वहाँ के मतलब प्रजनन दर कम हो जाएगी, जनसंख्या भले बढ़ रही है लेकिन प्रजनन दर कम रहता है। वहीं गाँव में यह अधिक रहता है क्योंकि वहाँ गतिशीलता कम होती है। मृत्यु दर मृत्यु दर भी प्रभावित करेगी। अगर मृत्यु दर कम होती है और जन्म दर ज़्यादा होता है तो जनसंख्या बढ़ेगी। मृत्यु दर कम ज़्यादा होगी, जन प्रजनन दर कम होगा, जनन दर कम होगा तो जनसंख्या घटेगी। भौगोलिक कारण भी हो सकते हैं, भोजन और आवास की कमी के भी कारण होते हैं, देखे जाते हैं। आर्थिक सुरक्षा, जो अभी अभी मैंने उदाहरण दिया कि ज़्यादा बच्चे रहेंगे तो ज़्यादा पैसे कमाएंगे, उस भावना से भी कई लोग ज़्यादा बच्चे पैदा करते हैं। बेरोजगारी, तो बेरोजगारी भी प्रजनन दर को बढ़ावाती है, प्रभावित करती है। तो इसी तरह डी एस नाग ने प्रजननशीलता को प्रभावित करने वाले तीन तत्वों की चर्चा की है। जैविक कारक, बायोलॉजिकल फैक्टर, प्रत्यक्ष सामाजिक कारक, डायरेक्ट सोशल फैक्टर, अप्रत्यक्ष सामाजिक कारक, इनडायरेक्ट सोशल फैक्टर। तो डी एस नाग ने तीन कारणों की बात की है, एक जैविक कारण, बायोलॉजिकल फैक्टर, प्रत्यक्ष सामाजिक फैक्टर और अप्रत्यक्ष सामाजिक फैक्टर। तो जैविक कारण में आपके हो जाएंगे जैसे प्रजनन दर मनुष्य की मूल प्रवृत्ति होती है, एक वो हो गया। दूसरा प्रत्यक्ष सामाजिक कारक होता है, जैसे गरीबी, भुखमरी, ये सब जो है, इस कारण अगर जन्म दर को अधिक कहें तो ये भी होता है। अप्रत्यक्ष सामाजिक कारक जैसे धर्म के मूल्य, रीतियाँ जो है, वह अप्रत्यक्ष सामाजिक कारक है। अगला है मृत्युता या मृत्यु दर, मोर्टेलिटी रेट। तो मृत्यु एक जीव की आयु की समाप्ति की स्वाभाविक प्रक्रिया है। जीवन अनिवार्य घटना है, यह जीवन की जो है सबसे अनिवार्य घटना है कि मृत्यु होनी ही है। जनसंख्या वृद्धि केवल जन्म दर के अधिक होने के कारण ही नहीं होता, वरन मृत्यु दर कम होने पर भी जनसंख्या दर अधिक हो जाता है। अब मृत्यु दर को प्रभावित करने वाले कारक, जनसांख्यिकी संरचना। तो जिन देशों में वृद्ध लोगों का अनुपात अधिक होता है, अधिक हो, वहाँ सामान्यतः उच्च मृत्यु दर होती है। इस प्रकार स्त्रियों की अपेक्षा पुरुषों की मृत्यु दर उच्च होती है। अतएव अगर जहाँ पुरुष अधिक तेजी से मर रहे हैं, स्त्रियाँ कम, तो वहाँ भी ये होगा। अतएव अधिक अनुपात में पुरुष जनसंख्या वाले देशों में मृत्यु दर अधिक होती है, तो भी जनसंख्या बढ़ता है।
अगला क्या है कि स्वास्थ्य व्यवस्था, तो जहाँ अच्छी सुविधाएँ होंगी वहाँ मृत्यु दर कम होगा, उस कारण भी जनसंख्या बंद होगी, बढ़ेगी। लेकिन जहाँ स्वास्थ्य की सुविधाएँ की कमी होगी वहाँ मृत्यु दर ज़्यादा होगा। स्पष्टता, जहाँ स्वास्थ्य सेवाएँ और उनकी उपलब्धता अच्छी होती है वहाँ मृत्यु दर कम होती है। स्वास्थ्य सुविधाओं के विस्तार का सबसे आसान पैमाना है दिए गए क्षेत्र में बीमार व्यक्तियों और डॉक्टरों का अनुपात होता है। जैसे मध्य अफ्रीका के कई देशों की स्थिति बहुत दयनीय है क्योंकि वहाँ पे सत्तर से नब्बे हज़ार पर केवल एक ही डॉक्टर उपलब्ध है, अर्थात वहाँ की स्वास्थ्य सुविधाएँ लचर है, इसलिए वहाँ मृत्यु दर ज़्यादा रहेगी। सामाजिक वर्ग, तो सामाजिक वर्ग जनसंख्या के धनी वर्गों की तुलना में निर्धन वर्गों में सामान्यतः उच्च मृत्यु दर होती है। इसका कारण है निर्धन वर्गों में कम जागरूकता होती है, निम्न स्तर पर घरों में गंदी स्थिति देखने को मिलती है, असंतुलित भोजन, अपर्याप्त स्वास्थ्य सुविधाओं का पाया जाना, ये सभी कारण हो सकती हैं। सामाजिक सुरक्षा और कल्याणकारी योजनाएँ जिन देशों में सरकार द्वारा चलाई जाती है वहाँ मृत्यु दर में कमी देखी जाती है। जैसे एग्जाम्पल स्वरूप भारत में तमाम तरह की स्वास्थ्य योजनाएँ चलाई जा रही हैं, जिस कारण से यहाँ पे मृत्यु दर को कंट्रोल कर पाया। नहीं, पहले क्या होता था, महामारी की चपेट में बहुत अधिक लोगों की एक साथ मृत्यु हो जाती थी। इस तरह की तमाम घटनाएँ होती रहती थी। अगला है व्यवसाय। कुछ व्यवसाय अन्य की अपेक्षा अधिक खतरनाक होते हैं जिसमें बड़ी संख्या में लोगों की मृत्यु होती है। उदाहरण के तौर पर कोयला खदानों में उच्च दुर्घटना के भय के कारण साथ साथ श्रमिकों में न्यूको न्यूमोकोनोसियस, ट्यूबरकुलोसिस जैसे स्वास्थ्य संबंधी बीमारियाँ किसके कारण होती हैं? तो यहाँ देखिए इन्वायरमेंट से संबंधित एक फैक्ट मिल गया। कोयला खदान में काम करने वालों को न्यूमोकोनियोसिस, न्यूमोकोनियोसिस और ट्यूबरकुलोसिस जैसी स्वास्थ्य संबंधी बीमारियाँ होती हैं। उच्च स्तर की जिम्मेदारी वाले व्यवसाय में मानसिक तनाव के कारण कम आयु में ही मृत्यु हो जाती है। अगला निवास स्थान भी मृत्यु दर को प्रभावित करता है। सामान्यतः गाँवों की अपेक्षा शहरी क्षेत्रों में मृत्यु दर अधिक होती है, जो शहरों में अधिक भीड़, यातायात संकुलता, वायुमंडलीय प्रदूषण, मानसिक तनाव आदि का परिणाम होता है। तो शहरों में लोग जो होते हैं उनमें बीमारी होने का ज़्यादा खतरा होता रहता है, अत्यधिक भीड़ होने के कारण एक्सीडेंटल मृत्यु हो जाते हैं। तो कई तरह के मानसिक तनाव होते हैं आर्थिक तंगी के कारण, तो इन सब के कारण भी मृत्यु दर में अधिकता देखने को मिलती है। उत्पादकता की दर, तीन अंतर संबंधित कारक हैं: आसन्न निर्धारक, सामाजिक आर्थिक निर्धारक, सहकारी हस्तक्षेप। तो आसन्न निर्धारक क्या होता है कि व्यवहारिक और जैविक कारक जो प्रत्यक्ष रूप से उत्पादकता को प्रभावित करते हैं, जैसे विवाह प्रारूप, जैसे कहीं बहु विवाह है, कहीं एक विवाह है, तो वह प्रारूप जो है उसमें भी जनसंख्या के प्रभाव वृद्धि दर और में देखने को मिल जाता है। यौन संबंधी क्रियाओं का प्रारूप, अब कई जनजातियों में क्या होता है, वह अपने समूह के सभी महिलाओं के साथ यौन संबंध कर सकते हैं। स्तनपान कराने की अवधि, कृत्रिम गर्भाधानों की संख्या, बाध्याकरण का स्तर, विवाहिता द्वारा उपयोग की गई गर्भ निरोधों की मात्रा को भी शामिल किया जाता है आसन्न निर्धारक में। उसके बाद सामाजिक आर्थिक कारक हैं। तो सामाजिक आर्थिक कारकों का महत्वपूर्ण प्रभाव उत्पादकता स्तर पर पड़ता है। बच्चे का आर्थिक और सामाजिक मूल्य, महिलाओं की आर्थिक और सामाजिक स्थिति, ये सब चीज़ें जैसे जैसे वैसा समाज जहाँ स्त्री शिक्षा उच्चतर है और स्त्री की औपचारिक अर्थव्यवस्था में भागीदारी महत्वपूर्ण है, वहाँ उत्पादकता दर कमी होगी। जहाँ स्त्री शिक्षा है, स्त्रियाँ जॉब कर रही हैं, वहाँ जन्म दर या उत्पादकता दर में कमी हो जाती है। अतः जनांकिकी में मृत्यु दर को मापने के लिए निम्न विधियों का सहारा लिया जाता है। एक असंशोधित मृत्यु दर, crude birth sorry crude death rate. तो क्रूड डेथ रेट क्या है? यह किसी विशेष वर्ष विशेष अर्थात किसी एक वर्ष में पंजीकृत मृत्युओं के संपूर्ण जनसंख्या के अनुपात को दर्शाती है। इसमें मृत्यु प्रति व्यक्ति प्रति वर्ष भी कहा जा सकता है, परंतु सरलता के लिए इसे प्रति हजार से व्यक्त किया जाता है कि प्रति हजार व्यक्तियों पर कितने लोगों की मृत्यु होती है, उसको असंशोधित मृत्यु दर कहते हैं। जैसे एक हजार पर अगर चालीस लोगों की मृत्यु है तो चालीस लोगों की मृत्यु दर है, तो मृत्यु दर को वार्षिक रूप से चालीस माना जाता है। असंशोधित मृत्यु दर सीडीआर को ज्ञात करने के लिए किसी काल विशेष में हुई मृत्यु के मध्यम वर्गीय जनसंख्या से भाग दे दिया जाता है और प्राप्त भागफल को एक हजार से गुणा करके असंशोधित मृत्यु दर प्राप्त किया जाता है। अगला है विशिष्ट आयु मृत्यु दर, एज स्पेसिफिक डेथ रेट।
ए एस डी आर तो असंशोधित मृत्यु दर सी डी आर की गणना करते समय सभी आयु वर्गों में मरने वाले व्यक्तियों का समावेश किया जाता है। इसकी सहायता से इस बात की जानकारी नहीं प्राप्त हो जाती, हो पाती कि विभिन्न आयु वर्गों की मृत्यु दर क्या है। तो सी डी आर में असंशोधित मृत्यु दर में सभी का गणना कर लिया जाता है, बच्चों, बूढ़ों, यंग सभी की गणना की जाती है। लेकिन ए ए एस डी आर में क्या होता है, आयु विशिष्ट वर्गों की मृत्यु दरें ज्ञात की जाती है। आयु विशिष्ट मृत्यु दर ज्ञात करने के लिए निकाला जाता है। इसके अंतर्गत संपूर्ण जनसंख्या के विभिन्न आयु वर्गों को वर्गीकृत किया जाता है। जैसे एक हज़ार में अगर युवा लोग पाँच सौ हैं तो पाँच सौ को पहले वर्गीकरण किया जाता है। उस तरह से मान लो दो सौ बच्चे हैं, सौ बूढ़े हैं, इस तरह से वर्गीकरण कर लिया जाता है। उसके उपरांत प्रत्येक वायु आयु वर्ग में मरने वालों की व्यक्तियों की संख्या को उसी वायु वर्ग के जनसंख्या पर भाग देकर एक हज़ार से गुणा करके इस विशिष्ट आयु मृत्यु दर ज्ञात की जाती है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए हमारी जनसंख्या क्या है, टोटल एक हज़ार है और एक हज़ार में मान लीजिए टोटल दो सौ युवा है और दो सौ युवाओं में क्या है, दस लोग मर रहे हैं। तो हम क्या करेंगे, दस बटे दो सौ करके एक हज़ार से गुणा कर देंगे तो यह हमारा आयु विशिष्ट मृत्यु दर प्राप्त हो जाएगा। विशिष्ट आयु मृत्यु दर की भांति ही अन्य विशिष्ट मृत्यु दरें भी ज्ञात की जा सकती है, जैसे क्षेत्र विशिष्ट दर मृत्यु दर, लिंग विशिष्ट मृत्यु दर। इसके अलावा मृत्यु दर के कारणों के अनुसार ही मृत्यु दर की गणना की जाती है। शिशु मृत्यु दर, इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट। शिशु मृत्यु दर से तात्पर्य आयु के प्रथम, यहाँ ये फैक्ट इंपॉर्टेंट रखेंगे, एग्जाम में पूछा जाता है कि शिशु मृत्यु दर में किसको गिना जाता है। तो आय के प्रथम वर्ष तक जीरो से एक की मृत्यु को शिशु मृत्यु दर कहते हैं। शिशु मृत्यु दर के समाज के सामान्य स्वास्थ्य दशाओं का सर्वश्रेष्ठ सूचकांक माना जाता है। यह दर जितनी कम होगी, जीवन स्तर और जन स्वास्थ्य उतना ही अच्छा होगा। प्रजनन दर में भी कमी होगी, कम होगी। जितना स्तर जीवन स्तर स्वस्थ रहेगा उतना ही प्रजनन दर में कमी होगी। इसके विपरीत जहाँ शिशु मृत्यु दर अधिक होती है वहाँ प्रजनन दर भी ऊंची होती है, क्योंकि बच्चों को जीने की मतलब जीवित रहने की आशंका हो रहती है। इस कारण लोग ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे पैदा करते हैं, जिससे प्रजनन दर भी ऊंचा रहता है।
अब शिशु मृत्यु दर को ज्ञात करने के लिए जीवन के प्रथम वर्ष जीरो से एक में मृत्यु दर को इस समय विशेष हुए जन्मों से भाग दिया जा सकता है, तो प्राप्त संख्या को शिशु मृत्यु दर कहा जाता है। जैसे जीरो से एक वर्ष में, एक वर्ष में कितने बच्चे मृत्यु हो रही, सौ, मान लीजिए टोटल जन्म हुए बच्चों की संख्या एक हज़ार है और उससे जब हम एक हज़ार का गुणा कर देंगे तो हमारा शिशु मृत्यु दर प्राप्त हो जाएगा। शिशु मृत्यु दर कहा है। यदि प्रति हजार जन्म दरों को निकाला जाता है तो भागफल एक हज़ार से गुणा कर दिया जाता है। शिशु मृत्यु दर को आयु वर्ग के आधार पर पुनः दो भागों में दो भागों में बांटा जाता है। एक नवजात शिशु मृत्यु दर, नियो नेटल मोर्टेलिटी रेट, एक नवजन्मोत्तर काल शिशु मृत्यु दर। तो यह एक आयु विशिष्ट मृत्यु दर जिसके अंतर्गत चार सप्ताह से एक माह, चार सप्ताह से मतलब एक माह से कम आयु के बच्चों की मृत्यु दर को हम नवजात शिशु मृत्यु दर में गिनते हैं। अर्थात एक दिन से लेकर चार सप्ताह अर्थात एक माह तक के बच्चों को हम, जो बच्चों की मृत्यु दर होती है उसको नवजात शिशु मृत्यु दर कहा जाता है। तो यह भी पूछा जाता है, खास करके मैचिंग वाले क्वेश्चन में कभी कभार आ जाता है। अगला है नवजन्मोत्तर काल शिशु मृत्यु दर, पोस्ट नियो नेटल मोर्टेलिटी रेट। तो प्रथम चार सप्ताह के बाद वर्ष के शेष अड़तालीस सप्ताहों में मृत्यु को इसके अंतर्गत सम्मिलित किया जाता है। इस गणना को नवजात शिशु मृत्यु दर या नवजन्मोत्तर शिशु काल शिशु दर के रूप में गिनते हैं। तो इसमें क्या होता है, एक महीने के बाद जो बच्चे मृत्यु दर होते हैं, एक महीने से ले करके एक साल के बीच की जो मृत्यु दर होती है उसको नवजन्मोत्तर काल शिशु मृत्यु दर कहते हैं। सामान्यतः नवजात शिशु मृत्यु दर नियोनेटल मोर्टेलिटी शारीरिक और इंद्रिय संबंधी विकारों के कारण होती है, जो प्री मेच्योर होते हैं, अपरिपक्व होते हैं, होने से पूर्व जन्मों के कारण होता है। अर्थात जैसे समय से पहले जो बच्चे पैदा हो जाते हैं उनमें यह मृत्यु दर अधिक देखने को मिलती है। इसके विपरीत नवजन्मोत्तर मृत्युकाल जो है वह अधिकतर अस्वास्थ्यकर आवासों, गंदी एवं सड़ी गली वस्तुओं को खाने अथवा कुपोषण के कारण होती है।
तो पहला जो है सामान्य नवजात मृत्यु दर क्या होता है, जैसे समय से पहले जो बच्चे पैदा हो जाते हैं, टाइम पीरियड से पहले, उनकी जो मृत्यु होती है उसको सामान्यतः नवजात शिशु मृत्यु दर में गिना जाता है, जो एक महीने के भीतर जो है मृत्यु हो जाती है उनकी। और उसके बाद जो बच्चे मरते हैं तो उनमें होता है क्या, गंदी जगहों पर रहने से उन्हें कोई संक्रामक रोग हो गया या कुछ ऐसी वस्तु खिला दी है जिसके कारण उसको अंदर कोई रोग हो गया। तो अस्वस्थता के कारण जो बच्चे मर जाते हैं या कुपोषण के कारण मर जाते हैं उनको, अर्थात एक वर्ष एक महीने के बाद से और एक वर्ष के बीच के बच्चों को नवजन्मोत्तर काल मृत्यु दर के श्रेणी में कारण के रूप में देखा जाता है। प्रमापीकृत मृत्यु दर, स्टैंडर्ड डेथ रेट, तो असंशोधित मृत्यु दर और आय विशिष्ट मृत्यु दरें दोनों ही अंतःक्षेत्रीय तुलना की दृष्टि से उपयुक्त नहीं समझी जाती हैं। अतः इन परिस्थितियों में जहां जनसंख्या की संरचना और लिंग की भिन्नता पर ध्यान दिया जाए तो प्रमाणिक मृत्यु दर ज्ञात किया जाता है। तो किस आधार पर प्रमाणिक प्रमापीकृत मृत्यु दर ज्ञात किया जाता है? संरचना कैसी है, लिंग की विभिन्नता कैसी है, उस आधार पर जब मृत्यु दर निकालते हैं उसको प्रमापी मृत्यु दर कहते हैं। इसमें असंशोधित मृत्यु दर और आय विशिष्ट मृत्यु दरों के समायोजन की प्रक्रिया अपनाई जाती है और इस समायोजन की प्रक्रिया के फलस्वरूप प्राप्त दरों को ही संशोधित दरें अर्थात प्रमापीकृत मृत्यु दर या संयोजित एडजस्ट मृत्यु दर कहा जाता है। अगला है अगला है भ्रूण मृत्यु दर। तो भ्रूण भ्रूण जो मृत्यु दर होता है, फ्यूटल मॉर्टिलिटी मॉर्टेलिटी रेट जो होता है, वह 28 सप्ताह, कहीं कहीं 20 सप्ताह आपको मिल जाएगा, से कम समस्त प्रकार के नष्ट गर्भों में, अर्थात जो बच्चे पेट में ही एक मृत्यु हो जाती है जिनकी, अपूर्ण रचित होते हैं, वो सम्मिलित किया जाता है। भ्रूण मृत्यु दर प्रायः दो प्रकार से होते हैं, एक स्वतः गर्भपात, एक प्रेरित गर्भपात। पर एक होता है स्वतः बच्चे किसी कारणवश मर गए और कुछ लोग जैसे प्रेरित होते हैं दवा ववा खा करके अन्य चीज़ों के साथ वो करते हैं तो उसको प्रेरित गर्भपात कहते हैं। इसके अंतर्गत उन गर्भपातों व मृत्यु जन्मों को सम्मिलित किया जाता है जो गर्भपात के 28 सप्ताह तक होते हैं। अगला है मटर्नल मॉर्टिलिटी रेट। तो मटर्नल मॉर्टिलिटी रेट जो होती है वह मातृत्व मृत्यु दर, इसमें क्या होता है, जो महिलाएं होती हैं।
प्रसव के समय जिनकी मृत्यु हो जाती है, उनको शामिल किया जाता है। तो मातृत्व मातृत्व मृत्यु दर का तात्पर्य शिशु जन्म के कारण हुई स्त्रियों की मृत्यु दर से है। इनकी जनगणना के लिए शिशु के जन्म के कारण होने वाली स्त्री मृत्यु की संख्या को कुल शिशु जन्म की संख्या से भाग देकर एक हज़ार से गुणा करते हैं। तो इसमें क्या होता है कि मान लीजिए पचास महिलाएँ हैं, सॉरी पचास ही मान लीजिए, पचास महिलाएँ बच्चों को जन्म देते समय मृत्यु होती है, वो हो गए। और उस समय पीरियड में मान लीजिए एक हज़ार बच्चों का जन्म हुआ, तो इसका भाग देने के बाद एक हज़ार से जब पूरा कर देते हैं तो मातृत्व मृत्यु दर हमें ज्ञात होता है। अस्वस्थता से परे मॉर्बिलिटी की अवस्था होती है, जिसमें मनुष्य जीवित तो रहता है परंतु किसी कार्यकलाप को संपादन करते रहने के लिए स्वास्थ्य की दृष्टि से ठीक नहीं रहता, अर्थात किसी न किसी रोग से ग्रस्त होता है। अस्वस्थता का माप बीमारी और बीमार व्यक्तियों की गणना के आधार पर की जाती है। जिस क्षेत्र अथवा स्थान की अस्वस्थता संबंधी दर निकालनी होती है, वहाँ पे बीमार व्यक्तियों की संख्या ज्ञात कर ली जाती है। फिर स्थान काल विशेष में औसत जनसंख्या से भाग देकर भागफल को एक हज़ार से गुणा कर देते हैं तो वह अस्वस्थता का माप निकल आता है। तो क्या करते हैं, मान लीजिए किसी क्षेत्र में सौ लोग अस्वस्थ हैं, वहाँ की औसत जनसंख्या एक हज़ार है या दस हज़ार मान लीजिए, और तब एक हज़ार से हम जब गुणा कर देंगे तो वह हमें अस्वस्थता का माप मिल जाता है। इस प्रकार प्राप्त दर को अस्वस्थता की असंशोधित जन्म दर कहा जाता है। तो अस्वस्थता की असंशोधित जन्म दर, महिलाएँ बच्चे तो जन्म दे देती हैं लेकिन वह ऐसी कंडीशन में नहीं होती जो कि अन्य कार्य को संचालन कर सके, वो हमेशा बीमार रहती हैं। तो इस तरह के भी कई केसेस देखने को मिलते हैं, तो उस दर को भी निकाला गया है। तो आज की वीडियो जो है हम यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।